Hello everyone, welcome to WiFi Study which a part of Unacademy group. दोस्तों आज की इस वीडियो में हम देखने वाले हैं Only Repeated GK का एक और नया पार्ट, जिसमें हम देखने वाले हैं कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर। तो प्लीज़ आप इस वीडियो को पूरा एंड तक देखिएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना और अपने दोस्तों के साथ में शेयर जरूर करिएगा। अभी तक आप लोगों ने टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन नहीं किया तो Saurabh Malik ऑफिशियल नाम से टेलीग्राम है, इसको ज्वाइन कर लेना। यहाँ पे आप लोगों को हर एक वीडियो की पीडीएफ और Unacademy की फ्री क्लासेस यानी कि स्पेशल क्लासेस के लिंक मिल जाएंगे। Unacademy की मेरी दो स्पेशल क्लासेस होती है, दिन में ढाई बजे और रात में ग्यारह बजे। दोनों क्लासेस को आप देख सकते हैं। बाकी Unacademy के प्लस सब्सक्रिप्शन के बेनिफिट आपको मिल जाएंगे। Live classes, structured course, weekly test, unlimited access, ठीक है, और भी बहुत सारे बेनिफिट हैं, ये आप देख सकते हैं। ये सारे आपको तब मिलते हैं जब आप Unacademy पर किसी भी कैटेगरी में प्लस सब्सक्रिप्शन या आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन ज्वाइन कर लेते हैं, ठीक है। और STUDY10 code अप्लाई करेंगे तो आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिल जाएगा। सफलता बैच चार मई से शुरू हो चुका है, टैलेंट बैच आपका सत्ताईस अप्रैल से स्टार्ट हो चुका है, तो आप इनमें एनरोल कर सकते हैं STUDY10 code के साथ में, ठीक है। आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन के लिए भी, और आइकॉनिक के बेनिफिट है दोस्तों प्रायोरिटी इन डाउट सोल्विंग और प्रायोरिटी इन लाइव क्लासेस। बाकी ये सारे टेस्ट सीरीज जो हैं ये फ्री ऑफ कॉस्ट है SSC कैटेगरी में, इनको भी आप लोग देख सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो को, प्लीज़ पूरा एंड तक देखिएगा।
दोस्तों आज की वीडियो का पहला क्वेश्चन है, भारतीय भूमि का सर्वाधिक उत्तरी भाग कौन सा है? तो गाइज इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा इंदिरा कोल। देखिए अगर क्वेश्चन का आंसर पता होता है ना तो कमेंट बॉक्स में जरूर बता दिया करिए, और पूरा आंसर नहीं बताना होता है। जैसे ये क्वेश्चन नंबर वन है तो आपको बस आ, कमेंट बॉक्स में आंसर करना था वन का डी, ये इतना करना है, ठीक है। और ऐसे आप रेगुलर करते रहेंगे तो प्रैक्टिस बहुत अच्छी हो जाती है। भारत का दक्षिणतम स्थान इंदिरा पॉइंट निम्नलिखित में से कहाँ स्थित है दोस्तों, ये आप लोगों को बताना है। तो ये स्थित है मेरे प्यारे दोस्तों अंडमान और निकोबार में, तो राइट आंसर हो जाएगा डी। ये भी क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जाने लग गया। पहले तो ये पूछते थे कि दक्षिणतम बिंदु कौन सा है, वो तो इंदिरा पॉइंट सबको पता चल गया, तो अब इन्होंने क्वेश्चन थोड़ा चेंज कर दिया, बट क्वेश्चन यहाँ से अभी भी बनता है। भारत की मुख्य भूमि को रामेश्वर द्वीप के से कौन अलग करता है? तो जल्दी से आंसर बताइए दोस्तों। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा पंबन चैनल, यानी कि right answer is option B. ये आप लोगों को याद रखना है, ठीक है। तो ये आपका है कि पंबन चैनल द्वारा मुख्य भूमि से अलग किया गए पंबन द्वीप है, और यह श्रीलंका में मन्नार द्वीप से लगभग 40 किलोमीटर की दूरी पर है दोस्तों। और यह भारतीय प्रायद्वीप की नोक पर मन्नार की खाड़ी में है। और पंबन द्वीप जिसे दोस्तों राम रामेश्वर द्वीप भी कहा जाता है, पंबन ब्रिज से मुख्य भूमि भारत से जुड़ी हुई है। तो ये पूरा आप नोट कर सकते हैं और याद रख सकते हैं। और दोस्तों फिर से मैं एक बार बता दूं कि 5000 जो क्वेश्चन सीरीज है ना, उसको आपको अगर कंप्लीट करना है तो सुबह छः बजे वाली ये क्लास आपको अटेंड करनी है, जिसमें मैं आपको रेगुलर 20-30 क्वेश्चन करा रहा हूँ। एक आपको ढाई बजे Unacademy पर क्लास अटेंड करनी है, ध्यान से सुन लेना, ढाई बजे दोपहर में और रात में ग्यारह बजे। ये दो क्लास अगर आप ज्वाइन कर लेते हैं Unacademy पर मेरी, तो आपके 5000 क्वेश्चन आंसर कवर हो जाएंगे, और जो कि आपके group d एग्जाम के लिए भी इंपॉर्टेंट है और बाकी दूसरे एग्जाम्स के लिए भी इंपॉर्टेंट है। कैसे देख सकते हो, एक या तो आप टेलीग्राम ज्वाइन कर लीजिए, नीचे मैंने बता ही दिया आपको, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, या फिर Saurabh Malik ऑफिशियल से, या फिर मेरी प्रोफाइल को फॉलो कर लीजिए Unacademy पे जाके, उसका भी लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, तो आपको सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी और क्लासेस के नोटिफिकेशन मिल जाएंगे। चलिए अब क्लास में आ जाइए दोबारा से। क्वेश्चन है दोस्तों, आदम का पुल निम्नलिखित में से किन दो देशों के मध्य स्थित है? तो आदम का पुल दोस्तों जो स्थित है ये इंडिया और श्रीलंका के बीच स्थित है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर आपको ऑप्शन सी हो जाएगा। क्वेश्चन आता है, निम्न द्वीपों के युग्मों में से कौन सा एक दस अंश जलमार्ग द्वारा आपस में पृथक किया जाता है? तो दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा अंडमान और निकोबार, यानी कि ए यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, डक्कन पास किसके बीच स्थित है? तो मेरे प्यारे दोस्तों ये स्थित है <clears throat> बिल्कुल दक्षिण अंडमान और छोटा अंडमान, यानी कि right answer is option C, ये आप लोग को याद रखना है। दोस्तों द्वीप एक द्वीप है, तो ये दोस्तों द्वीप है एक गुजरात के तट पर, तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर आपको ऑप्शन सी होने वाला है। अगला क्वेश्चन है, श्रीलंका को भारत से पृथक करती है। श्रीलंका को भारत से पृथक करती है, Sri Lanka is separated from India. तो ये दोस्तों सेपरेट करते हैं पाक जल संधि से, ठीक है, Palk Strait is the right answer, ये आप लोगों को याद रखना है। अगला क्वेश्चन है, दक्षिण गंगोत्री क्या है? What is south Gangotri? तो दक्षिण गंगोत्री क्या है, इस क्वेश्चन का राइट आंसर दोस्तों क्या होने वाला है? बिल्कुल भारतीय वैज्ञानिक अनुसंधान केंद्र अंटार्कटिका में स्थित है, तो ये आप लोगों को याद रखना है दोस्तों, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस भारतीय राज्य की समुद्र तटीय सीमा सबसे छोटी है? तो which of the following Indian state has the smallest coast line? तो which of the following Indian state has the smallest coast line? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा गोवा, यानी कि option A is the right answer.
अगला क्वेश्चन है, भारत के साथ सबसे लंबी अंतर्राष्ट्रीय सीमा किस देश की है? Which country has the longest international border with India? तो इस क्वेश्चन का जरा आंसर बताइएगा कि क्या होने वाला है। मेरे प्यारे दोस्तों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा बांग्लादेश, यानी कि D is the right answer. ये आप लोगों को याद रखना है। भारत के साथ सबसे छोटी सीमा किस देश की है? तो भारत के साथ सबसे छोटी सीमा दोस्तों किस देश की है? तो इस क्वेश्चन का सही उत्तर होगा भूटान। ठीक है, राइट आंसर इज डी. अगला क्वेश्चन है, वर्तमान में भारत के किस स्थान को सफेद पानी के रूप में जाना जाता है? At present which place of India is known as a white water. तो दोस्तों ये जाना जाता है सियाचिन को। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर आपका ऑप्शन डी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, भारत का कौन सा भू आकृतिक विभाग प्राचीन, प्राचीनतम है? तो ये दोस्तों आपका कौन सा है? बिल्कुल सही, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा प्रायद्वीपीय पठार, यानी कि सी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। देखिए प्रायद्वीपीय पठार गोंडवाना भूभाग के कुछ हिस्से में से एक था जो बह गया था, इसलिए यह भारतीय उपमहाद्वीप का सबसे पुराना भूभाग है रामेश्वर द्वीप। तो ये रामेश्वर द्वीप भी इसको कहा जाता है, तो ये आप लोगों को याद रखना है। अगला क्वेश्चन आता है, एक डिग्री अक्षांश द्वारा कितने किलोमीटर का प्रतिनिधित्व किया जाता है? दोस्तों ये जरा बताइएगा कि एक डिग्री अक्षांश द्वारा कितने किलोमीटर, मतलब कितने किलोमीटर कवर किया जाता है। तो राइट आंसर इज ऑप्शन 111 किलोमीटर, तो डी राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। ठीक है, क्वेश्चन आता है, एक खगोलीय इकाई किसके बीच औसत दूरी है? तो मेरे प्यारे दोस्तों इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा, एक खगोलीय इकाई किसके बीच औसत दूरी है? तो राइट आंसर इज पृथ्वी और सूर्य, यानी कि यहाँ पर ए राइट आंसर होने वाला है। अगला क्वेश्चन क्या कहता है आपका कि भूमध्य रेखा के अतिरिक्त कौन सी अक्षांश रेखा पृथ्वी को दो बार भागों में विभाजित करती है? तो ये कौन सी है दोस्तों? कोई भी अक्षांश नहीं है, तो right answer is option D, ये आप लोगों को याद रखना है। मकर रेखा अथवा ट्वेंटी थर्ड एंड हाफ दक्षिणतम अक्षांश वर्त निम्नलिखित में से कहाँ से होकर गुजरती है? तो दोस्तों ये गुजरती है बिल्कुल मालागासी, यानी कि ऑप्शन बी यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, बाकी यहाँ पे पृथ्वी पर कितनी अक्षांश रेखाएं हैं ये भी एक क्वेश्चन है दोस्तों जो एग्जाम में पूछा जाता है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होने वाला है पांच अक्षांश रेखाएं हैं पृथ्वी पर, तो ये पॉइंट भी आप याद रख सकते हैं।
ठीक है भाई। तो मेरे प्यारे दोस्तों, फिर से मैं आप लोगों को बता दूं कि अगर आप इसी प्रकार के 5000 क्वेश्चन कवर कर लेंगे ना तो एग्ज़ाम काफ़ी ईजी लगने लग जाएगा। और 5000 क्वेश्चन कैसे कवर करोगे वो मैं बता देता हूँ। आपको सुबह छः बजे ये क्लास रेगुलर देखनी है और ख़ुद भी देखिए, अपने दोस्तों को भी दिखाइए, खूब प्रैक्टिस हो जाएगी। और दूसरी बात है, आपकी ढाई बजे क्लास होती है Unacademy पर, और फिर उसके बाद रात में ग्यारह बजे दोस्तों जो क्लास होती है ना, ये काफ़ी बेहतरीन होती है। और इसका लिंक मैं मतलब अपनी प्रोफाइल का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रहा हूँ और टेलीग्राम का लिंक भी नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, ज्वाइन कर लेना। Saurabh Malik ऑफिशियल नाम से चैनल है, तो आपको सब चीज़ों के नोटिफिकेशन मिल जाएंगे, चिंता किसी बात की नहीं करनी है, ठीक है। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में।
और देखिए गाइज, एक बहुत ही अच्छा फीचर जो कि Unacademy पर आपको मिल जाता है, जहां पे आप रिपोर्ट कर सकते हैं कोई भी inappropriate content in the video, मतलब वीडियो में आपको कुछ भी ऐसा लगता है जो कि स्टडी से रिलेटेड नहीं था, तो आप उसको रिपोर्ट करके अपना प्राइज़ विन कर सकते हैं, ठीक है। नीचे ही डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको एक फॉर्म मिल जाएगा जिसमें आप ये चीज़ें भेज के, और जो सबसे पहले भेजेगा उसको प्राइज़ मिलेगा, ठीक है। बाकी thank you so much guys, channel को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, पीडीएफ भी आप डाउनलोड कर सकते हैं, बेल आइकन को ऑन रखिए और वीडियो को लाइक और शेयर करना भूलिएगा मत, ठीक है। और देखिए Unacademy पर मेरी दो स्पेशल क्लासेस हो रही है, इसके बारे में मैं बता देता हूँ। एक तो दिन में होती है दोस्तों ढाई बजे, ठीक है, और एक होती है रात को ग्यारह बजे। दोनों ही इंपॉर्टेंट है और दोनों क्लासेस को आप कैसे देख पाओगे, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरी प्रोफाइल का लिंक आपको मिल जाएगा, Unacademy प्रोफाइल का लिंक, उस पर क्लिक करना है, फॉलो कर लेना है और फॉलो करते ही आपके पास नोटिफिकेशंस आने स्टार्ट हो जाए हो जाएंगे, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thank you so much.